हेलो दोस्तों, Notify Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, अगर आपके भी जो करंट स्टेटस में सस्पेक्ट डाटा शो कर रहा है तो उसको आपको अगर वेरीफाई कराना है तो ये आपके लिए आखिरी मौका होने वाला है। और यहाँ पे आपको जो है इससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होगी वीडियो में दे दिया जाएगा। किन छात्रों का फॉर्म जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा यहाँ पे रिजेक्ट होने वाला है, किन छात्रों को बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, भले से उनके करंट स्टेटस में कुछ भी रीजन शो कर रहा है उसके बारे में भी आपको जानकारी दे दी जाएगी। और किन छात्रों का फॉर्म जो है हंड्रेड परसेंट उनका वेरीफाई होने वाला है, सारी जानकारी आपको इस एक वीडियो में मिल जाएगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ यहाँ पे इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ। बहुत सारे बच्चे जो लगातार कमेंट कर रहे थे उसके बारे में आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ। देखिए, यहाँ पे जो पहला इंफॉर्मेशन आपके लिए है, अगर आप लोग जो है कक्षा ग्यारह कक्षा बारह के स्टूडेंट हैं, चाहे फ्रेश होंगे चाहे रिन्यूअल होंगे, general OBC SC ST minority, तो अगर आप लोग ग्यारह बारह के कैंडिडेट हैं तो आप लोग का जो यहाँ पे करंट स्टेटस है, ठीक है ना, जो आपका करंट स्टेटस है ये समाज कल्याण विभाग के द्वारा जारी नहीं किया गया है। इसलिए जितने भी मतलब इंटर वाले छात्र हैं वो लोग परेशान मत हो, अभी उनका जो है करंट स्टेटस रिलीज नहीं किया गया है। जब यहाँ पे रिलीज हो जाएगा तो आपको जो है इंफॉर्मेशन दे दिया जाएगा। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा जो है करंट स्टेटस शो नहीं कर रहा है, कि हमारे में कोई मतलब कुछ प्रॉब्लम है या फिर नहीं है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे दूं, ग्यारह बारह के जितने भी कैंडिडेट हैं अभी किसी भी छात्रों का जो करंट स्टेटस है यहाँ पे रिलीज नहीं किया गया, इसलिए आप लोग थोड़ा सा धैर्य बना रखें। आने वाले समय में एक दो मतलब एक दिन दो दिन तीन दिन के अंदर अंदर आपका भी जो करंट स्टेटस है समाज कल्याण विभाग के द्वारा यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। और फिर यहाँ पे सेकंड इंफॉर्मेशन आप लोग के लिए है, बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो यहाँ पे एक बार करेक्शन कर चुके हैं, ठीक है ना, और करेक्शन में भी उन लोगों ने अपने फॉर्म में कुछ ना कुछ गलत फिल कर दिया है। तो आपको यहाँ पे एक इंफॉर्मेशन और यहाँ पे दे दूं, देखिए अगर आप लोग अपना करेक्शन करके फाइनल सबमिट कर दिए तो ओनली जो है आपका एक ही बार करेक्शन होने वाला है, चाहे अपने करेक्शन फॉर्म में आप लोगों ने सही डाटा फिल किया होगा या फिर गलत डाटा फिल किया होगा, दोबारा आपको मौका मिलने वाला नहीं है। बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो कमेंट करते हैं कि सर हमने अपने फॉर्म में करेक्शन कर दिया बट हमारा रोल नंबर यहाँ पे गलती हो गया है, कोई का यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर गलती हो गया है, कोई यहाँ पे जो उनका गत वर्ष का प्राप्तांक है ये गलती हो गया। तो मैं आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे दूं, एक बार आपने अगर सबमिट पे क्लिक कर दिया तो दोबारा आपको मौका मिलने वाला नहीं है। अगर आप लोगों ने अपने फॉर्म को यहाँ पे गलत फिल कर दिया है तो मे बी यहाँ पे देखिए 99% का चांस यही है कि आने वाले समय में समाज कल्याण विभाग आपके फॉर्म को यहाँ पे रिजेक्ट कर देगा। तो इसलिए जितने भी छात्र हैं अभी तक अपना करेक्शन नहीं किए हैं या तो करेक्शन करने वाले हैं, वो अपने फॉर्म में करेक्शन सोच समझ कर करेंगे और यहाँ पे क्या फिल करना है यहाँ पे आपको जानकारी मिल जाएगी। बाकी फ्रेंड करेक्शन ओपन हुआ है इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो है यहाँ पे एक से ज्यादा बार करेक्शन करेंगे, ओनली जितने भी छात्र हैं ओनली उनको एक ही बार करेक्शन करने का मौका मिलेगा और एक ही बार वो लोग अपना करेक्शन कर पाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे थर्ड इंफॉर्मेशन ये है, बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिनका जो करेक्शन पोर्टल है, ठीक है ना, करेक्शन पोर्टल ओपन नहीं हो रहा, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे स्टेटस के माध्यम से दिखाने की कोशिश करता हूं।
तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने एक फॉर्म को लॉगिन किया हुआ हूँ और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं संस्था हेतु आवेदन प्रिंट करे वाला ऑप्शन आ रहा है, ठीक है ना। यानी कि यहाँ पे कहीं भी करेक्शन करने के लिए ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे जितने भी छात्र हैं जिनका संस्था हेतु आवेदन प्रिंट करे वाला ऑप्शन आ रहा है उनके में करेक्शन ओपन मतलब पोर्टल ओपन करने का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है, उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, उनका फॉर्म बिल्कुल सही है, आने वाले समय में उनके फॉर्म को वेरीफाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिनके करंट स्टेटस में पेंडिंग एट डिस्ट्रिक्ट मतलब डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप कमेटी वाला रीजन शो कर रहा है। तो जिन जिन भी छात्रों में pending at district scholarship committee वाला रीजन शो कर रहा है उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, उनका फॉर्म जो है हंड्रेड परसेंट समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड हो जाएगा। बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिन्होंने अपने फॉर्म में कुछ गलत फिल कर दिया था और उसके बावजूद भी उनका ना तो करेक्शन पोर्टल ओपन हो रहा है ना तो उनके करेंट स्टेटस में कुछ यहाँ पे सस्पेक्ट डाटा शो हो रहा है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर बताऊं, कुछ छात्र ऐसे हैं जो कमेंट किए थे, बोल रहे थे कि सर हमारे करंट स्टेटस में pending at district scholarship committee वाला रीजन शो कर रहा, कर रहा है, बट मैंने जब अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल किया था तो वहां पे हमने गलती से जो हमारा फीस है वहां पे कुछ रॉन्ग फिल कर दिया था। एग्जांपल के तौर पे एक छात्र ने बताया कि हमारा जो है इसको मतलब जो हमारा फीस लगा था छह हजार लगा था और हमने गलती से वहां पे जो है साठ हजार फिल कर दिया, ठीक है ना, हमने गलती से वहां पे साठ हजार फिल कर दिया। तो उनको ये डाउट है कि, कि कहीं हमारा फॉर्म जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट ना हो जाए। देखिए अगर आपका फी जो है गलत फिल हो गया है तो उसको लेकर आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं। अगर आपका करेक्शन पोर्टल ओपन हो रहा है, करेक्शन करने का ऑप्शन आ रहा है, तो आप लोग जो है अपने फीस में चेंजेस कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका pending at district scholarship committee वाला रीजन शो कर रहा है और आप लोगों ने फॉर्म भरते समय अपने फीस, फीस वाले ऑप्शन में कुछ गलत फिल कर दिया तो उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आपकी भी फीस उतनी आएगी जितने आपके क्लास के छात्रों की आएगी। ऐसा मत सोचिए कि हमने अगर साठ हजार मतलब यहाँ पे भर दिया है तो हमको साठ हजार मिलेगा, ऐसा नहीं है। जो आपकी फीस होती है ये आपकी यूनिवर्सिटी मतलब डिसाइड करती है, मतलब एमए का कितना फीस होना चाहिए, आप बीए का कितना फीस होना चाहिए, बीएड का कितना फीस होना चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग जो है आपकी यहाँ पे स्कॉलरशिप आती है। इसलिए जितने भी छात्र अपना फीस यहाँ पे गलत कर दिए हैं, अगर उनके में करेक्शन पोर्टल ओपन नहीं हो रहा तो वो लोग धैर्य बना रखिए। जितने आपके क्लासमेट, जितने आपके मित्र की स्कॉलरशिप आएगी उतने ही स्कॉलरशिप आपकी आने वाली है। आप बिल्कुल परेशान मत परेशान मत होइए, एकदम बेफिक्र होकर निश्चिंत रहिए, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ऐसा स्टेटस जिन भी छात्रों का शो करेगा तो यहाँ पे अगर आपका जो है इंटर में 60% से कम है, इसका मतलब ये है कि आपका जो एडमिशन हुआ है इंटर के बेस पे हुआ है, यानी कि इंटर के बाद आप लोगों ने अपना एडमिशन कराया है, जैसे कि आप लोगों ने ग्रेजुएशन में अपना एडमिशन कराया हुआ है, तो जिन भी छात्रों का इंटर बेस के माध्यम से एडमिशन हुआ होगा और इंटर में जिनका भी साठ परसेंट से कम रहा होगा तो उनका ऐसे वाला एरर आएगा और आने वाले समय में उनके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। क्योंकि समाज कल्याण विभाग स्टार्टिंग से ही बोला है कि जो छात्र अपना मतलब इंटर के बाद आ, अपना पढ़ाई करेंगे, अपना एडमिशन कराएंगे और स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल करेंगे तो न्यूनतम उनका इंटर में साठ परसेंटेज होना चाहिए। अगर उससे कम रहता है तो आने वाले समय में उनके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा।
और फ्रेंड जिन भी छात्रों में ये वाला स्टेटस शो कर रहा है, इसका मतलब ये है कि आप लोगों ने अपना एडमिशन ग्रेजुएशन के बेस पे किया है, यानी कि आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है, उसके बाद आप लोगों ने अपना कहीं एडमिशन कराया है। जैसे आप लोग जो है अपना बीएड में एडमिशन करा रहे हैं, या तो बी बीटीसी में अपना एडमिशन कराया हुआ है, या तो अपना आपने जो है पीजी कोर्स में एडमिशन कराया हुआ है, और आपका जो है यहाँ पे गत वर्ष का मार्क है, यानी कि ग्रेजुएशन का मार्क है, ये पचपन परसेंट है। तो आपको हम बता दें, अगर आप लोगों ने ग्रेजुएशन के बेस पे अपना एडमिशन कराया हुआ है और ग्रेजुएशन में आप लोग का जो यहाँ पे गत वर्ष का मतलब पूर्णांक है, आप मतलब सॉरी आप लोग का जो गत वर्ष का मार्क है आपने कितना पाया है, अगर वो पचपन परसेंटेज से कम है तो भी आप में ये वाला रीजन शो करने वाला है। और जिनका भी मतलब ग्रेजुएशन में पचपन परसेंट से कम है उन सभी छात्रों का फॉर्म जो है सस्पेक्ट लिस्ट में डाला जाएगा और आने वाले समय में उनके फॉर्म को भी यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो जितने भी छात्रों में बिलो फिफ्टी परसेंट मार्क वाला शो कर रहा है तो यहाँ पे उनके फॉर्म को आने वाले समय में रिजेक्ट कर दिया जाएगा। बशर्ते अगर आप लोगों ने गलती से अपने फॉर्म को मतलब गलत फिल कर दिया है, गलत भर दिया है, तो आप लोग अपने फॉर्म में यहाँ पे संशोधन कर सकते हैं। तो फ्रेंड जिन भी छात्रों में ये वाला करेंट स्टेटस शो कर रहा है, मैं आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे दूं, अधिकतर जो माइनॉरिटी वाले छात्र हैं, ठीक है ना, जो माइनॉरिटी के कास्ट से बिलोंग करते हैं, अधिकतर जो माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते हैं उन्हीं का जो ये स्टेटस है मतलब शो कर रहा है, तो उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं। आपको जो है एक बार मतलब अपने कॉलेज से संपर्क कर लेना है। यहाँ पे मतलब आपके एंड से कोई दिक्कत नहीं है, बशर्ते आपको जो है अपना रोल नंबर है, अपना यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर है, अपना रोल नंबर है, अपना मार्क है, ये सब जो है आपको मिलान कर लेना है। बशर्ते ये जो whether institute registered on NSP portal और नॉट, तो ये जो है आपके एंड से कोई भी मिस्टेक नहीं है, बस आपको यहाँ पे इस रीजन का इंफॉर्मेशन अपने कॉलेज को बताना है और उनसे इंक्वायरी करना है। बाकी अगर आप लोग माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते हैं तो आप लोग गेस करके बताइएगा कि आप में ये वाला जो है जो डाटा है शो कर रहा है। तो फ्रेंड अगर आपका जो करेंट स्टेटस में ये वाला रीजन शो कर रहा है, या फ्रेंड आपके करेंट स्टेटस में ये वाला रीजन शो कर रहा है, या फ्रेंड आपके करेंट स्टेटस में ये वाला रीजन शो कर रहा है, या फिर इसके अलावा आपके करेंट स्टेटस में कुछ भी रीजन शो कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पे एक चीज का मिलान करना है, उसके लिए आपको हम बता दे रहे हैं। तो फ्रेंड जैसे आपके करंट स्टेटस में कुछ सस्पेक्ट डाटा शो हो रहा है तो आपको क्या क्या मिलान करना है। जैसे वहां पे आपको जो है करंट स्टेटस के माध्यम से बता दिया गया है, जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि इनरोलमेंट, यानी कि यहाँ पे बताया गया है कि आपका जो इनरोलमेंट नंबर है ये यहाँ पे गलत है, या तो आपका रोल नंबर है ये गलत है, या तो आपने जो मार्क अपना फिल किया है, या तो कॉलेज ने आपके जो मार्क को फिल करके फॉरवर्ड किया है यहाँ पे ये रॉन्ग है। तो आपको जो यहाँ पे सस्पेक्ट डाटा शो कर रहा है आपको उसको जो है अपने फॉर्म में मतलब अपने जो डाटा है, अपना जो गत वर्ष है, उन सभी चीजों से जो आपके पास डॉक्यूमेंट है उससे आपको मिलान कर लेना है। अगर वहां पे कुछ आपको लगता है कि आपके फॉर्म में कुछ त्रुटि है, कुछ गलत आपने फिल किया हुआ है, या तो आपके कॉलेज ने कुछ गलत फिल किया हुआ है, तो आपको जो है अपने फॉर्म में करेक्शन करने की आवश्यकता है। बशर्ते आपको एक बात की और इंफॉर्मेशन दे दूं, यहाँ पे देखिए बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिन्होंने अपने फॉर्म को बिल्कुल सही भरा हुआ है और कॉलेज ने भी उनके फॉर्म को बिल्कुल सही भर के फॉरवर्ड किया हुआ है, उसके बावजूद भी मतलब तरह तरह के जो स्टेटस है यहाँ पे सस्पेक्ट शो हो रहा है। तो आपको मैं यहाँ पे बता दूं, आपका भी करेक्शन पोर्टल यहाँ पे ओपन हो रहा है, ठीक है ना। तो आपको ये नहीं कि करेक्शन पोर्टल ओपन हो रहा है तो मैं करेक्शन ही करूं, ऐसा कोई रूल रेगुलेशन नहीं है। बशर्ते आपको जो है अपना यहाँ पे करंट स्टेटस में क्या कहा जा रहा है उसका आपको जो है मिलान कर लेना है, अपने डॉक्यूमेंट से मिलान कर लेना है। अगर सब कुछ सही होता है और यहाँ पे देखिए कॉलेज द्वारा भरा गया विवरण है, इसको भी आपको मिलान कर लेना कि क्या कॉलेज ने आपके फॉर्म को एकदम सही भर के फॉरवर्ड किया है या फिर नहीं किया है। तो अगर आपका सब कुछ यहाँ पे सही होता है तो आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, आपका फॉर्म बिल्कुल सही है, आपको करेक्शन करने की आवश्यकता नहीं है। आपका फॉर्म आने वाले समय में दो, दो मतलब दो वीक या फिर वन वीक के अंदर अंदर यहाँ पे समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाई कर दिया जाएगा। बशर्ते यहाँ पे enrolment roll number not match with university upload data वाला रीजन जो है, इसके पहले मैंने एक वीडियो अपलोड कर दिया है, तो आप लोग वहां जाके पूरी इंफॉर्मेशन जान सकते हैं। बशर्ते मैं आपसे यही कहूंगा, अगर आपके फॉर्म में कुछ भी गलती नहीं है, आपको लग रहा है कि मैंने अपने फॉर्म को सब कुछ सही भरा हुआ है और कॉलेज ने भी आपके फॉर्म को बिल्कुल सही भर के फॉरवर्ड किया हुआ है, तो आपका कुछ भी यहाँ पे करंट स्टेटस शो कर रहा है तो आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, घबराने की आवश्यकता नहीं है। आने वाले समय में आप लोग का फॉर्म जो है हंड्रेड परसेंट वेरीफाई होगा, आप लोग निश्चिंत रहे, बस धैर्य बनाए रखें, ठीक है। अब फ्रेंड जिन भी छात्रों में जिनका अटेंडेंस परसेंटेज जो है कॉलेज ने 75% भर के यहाँ पे फॉरवर्ड किया है या फिर उनके फॉर्म को मतलब गलत फिल कर दिया, जैसे कि जो मैक्सिमम मार्क है कॉलेज ने गलत फिल कर दिया है या फिर ऑब्टेन्ड मार्क है कॉलेज ने भर के यहाँ पे गलत मतलब फॉरवर्ड कर दिया है, उनके लिए क्या है, ठीक है। उनके लिए मैं आपको बताने वाला हूँ आपको क्या करना है। तो फ्रेंड उनको क्या करना है, सबसे पहले उनको जो है करेक्शन वाले होम पेज पे आ जाना है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे आया हूं, तो जिनका भी 75% से मार्क कॉलेज ने मतलब कम दिया हुआ है या तो जिनके फॉर्म को कॉलेज ने गलत भर के फॉरवर्ड किया हुआ है, उनको ऐसे होम पेज पे आ जाना है। अपने फॉर्म में कुछ भी यहाँ पे छेड़खानी नहीं करना है, कुछ भी यहाँ पे मतलब एडिट नहीं करना है। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे कैप्चा कोड वाला ऑप्शन है, कैप्चा कोड फिलिंग फिल करेंगे और नीचे सबमिट वाला ऑप्शन है, आप लोग सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद जो हार्ड कॉपी निकलेगी उसके साथ जो भी आपका डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड रहेगा उसको संकलन करेंगे, दो प्रति बनाएंगे, दो प्रति बना के हर एक प्रति पे अपना सिग्नेचर करेंगे और कॉलेज में जमा कर देंगे। और कॉलेज में जमा करने से पहले एक बार उनको इन्फॉर्मेशन देंगे कि सर हमारा जो अटेंडेंस परसेंटेज है आपने 75% से कम फिल किया था, इसको 75% से ऊपर फिल करके फॉरवर्ड कीजिएगा, या तो आपके फॉर्म को कॉलेज ने गलत फिल कर दिया था, या तो गत वर्ष का प्राप्तांक गलत फिल कर दिया होगा, या तो गत वर्ष का पूर्णांक गलत फिल कर दिया गया होगा। तो उनको जो है मतलब फॉर्म जमा करने मतलब करते समय उनको इस बात की इंफॉर्मेशन दे देनी है कि आपने सर हमारा जो है गत वर्ष का प्राप्तांक या फिर गत वर्ष का पूर्णांक आपने गलत फिल किया है, यहाँ पे इसको ये भरना है। जो भी वहां पे डाटा रहेगा उनको बताना है कि आपको आ, मतलब सर आपको जो है यहाँ पे ये नंबर फिल करना है, उसके बाद ही आप लोग वहां पे मतलब फॉरवर्ड कराइएगा। बाकी ये रही फ्रेंड सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे देखिए एक नोटिस भी आपको हम दिखा देते हैं। और फ्रेंड एक बात की और आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे दूं, अगर आपने अपने फॉर्म में कुछ भी चेंजेस नहीं किए हैं बट आप लोगों ने अपने फॉर्म में यहाँ पे फाइनल सबमिट किया हुआ है, तो आपको भी अपना डॉक्यूमेंट और हार्ड कॉपी को कॉलेज में मतलब कॉलेज में जमा कराना होगा। ओके, तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि 12 फरवरी को जो करेक्शन पोर्टल है ओपन कर दिया गया था और 15 फरवरी यानी कि आज जो है 15 फरवरी है, आज लास्ट डेट है। तो जितने भी छात्र हैं करेक्शन करने वाले हैं, करेक्शन करने की सोच रहे हैं, वो लोग अपने फॉर्म में आज जो है करेक्शन कर लें। और जो करेक्शन छात्र अपना किए रहेंगे हार्ड कॉपी को अपना निकालेंगे 17 फरवरी तक किसी भी कीमत में अपनी हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा कराएंगे और 17 फरवरी तक आपका जो फॉर्म है कॉलेज यहाँ पे फॉरवर्ड करने का जो है लास्ट डेट रखा गया है। तो इसलिए जितने भी छात्र हैं जित मतलब जिनके फॉर्म में कुछ ना कुछ गलतियां, कुछ ना कुछ मिस्टेक है, जिनको लग रहा होगा हमको करेक्शन करने की आवश्यकता है, तो अब यहाँ पे देखिए बहुत ही कम चांस है लास्ट डेट एक्सटेंड होगा। यहाँ पे बहुत सारे छात्र इस उम्मीद से बैठे होंगे कि अभी जो है यहाँ पे 15 फरवरी है, एक आध दो दिन एक्सटेंड होगा, बहुत ही कम चांस होता है करेक्शन पोर्टल एक्सटेंड होने का। इसलिए जितने भी छात्र हैं आज के आज जो है अपना करेक्शन कर लेंगे, जित-, मतलब जिनमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगी। बाकी आप लोग जो है अपनी हार्ड कॉपी निकाल के 17 फरवरी 2024 से पहले पहले किसी भी कीमत में अपना जो है जो हार्ड कॉपी होगा, जो डॉक्यूमेंट होगी कॉलेज में जमा करा के उसको फॉरवर्ड करा देंगे। तो फ्रेंड ये रही सारी इन्फॉर्मेशन, में भी आपको जानकारी हेल्पफुल लगी होगी। इसके अलावा कुछ डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फ्रेंड वीडियो पसंद आएगी लाइक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.